नमस्कार सद्गुरु। युवावस्था का समय चुनौतियों, लक्ष्यों, उपलब्धियों और महत्वाकांक्षाओं का होता है। कई लोग दूसरों की बताई कामयाबी के पीछे भागते हैं। इस हाइपर कनेक्टेड सूचनाओं से भरे हुए युग में सूचनाओं की अधिकता और काम के बोझ का तनाव भी जुड़ जाता है। ऐसा तनाव हमारे युवाओं की खुशियाँ छीन लेता है। हमें युवाओं में डिप्रेशन के काफी मामले देखने को मिलते हैं। ऐसे मुश्किल समय में आखिर युवा लगातार कैसे खुश रह सकते हैं? तो मैं सच जानना चाहता हूँ युवाओं और खुशी का।
Namaskaram, Raj, and uh, <laughs> see in every generation
देखिए, हर पीढ़ी में कुछ लोग ऐसे होते हैं जो हमेशा किसी न किसी चीज़ को लेकर शिकायत करते रहते हैं। और हाँ, ऐसे लोग भी होते हैं जो अपने समय की परिस्थितियों का फ़ायदा उठाते हैं। एक पीढ़ी के रूप में आज हमारे पास अधिक सुविधाएँ और सहूलियतें हैं और हम जो भी जानना चाहते हैं वो जान सकते हैं। जो लोग सूचना की अधिकता की शिकायत करते हैं, उन्हें कल्पना करके देखना चाहिए कि एक हज़ार साल पहले आप ये भी नहीं जान सकते थे कि सौ किलोमीटर दूर क्या हो रहा है। अगर सौ किलोमीटर दूर कोई बड़ी आपदा या कोई शानदार चीज़ होती तो आप तक उसकी खबर पहुँचने में एक दो महीने लग जाते। आज दुनिया में कहीं भी जो कुछ भी हो रहा है, वो तुरंत आप तक पहुँच जाता है और आप उसकी शिकायत कर रहे हैं।
<laughs>
कृपया इसकी शिकायत ना करें, क्योंकि एक पीढ़ी के रूप में ये हमें मिली सबसे बड़ी सुविधाओं में से एक है कि हम पहले के मुकाबले तकनीकी रूप से कहीं अधिक सक्षम हैं। पहले कभी किसी मानव जाति के पास इतनी क्षमताएँ नहीं थीं जो आज हमारे पास हैं, और ऐसा हुआ है सिर्फ़ तकनीक की ताकत के कारण। बात बस इतनी है कि आपने इस तरह के जीवन के लिए खुद को तैयार नहीं किया है। कहने का अर्थ यह है कि अभी आप तकनीक की शिकायत कर रहे हैं जिसने आपके जीवन को आसान और आरामदेह बना दिया है। <laughs> मैं चाहता हूँ कि आप कल्पना करके देखें कि अगर हज़ार साल पहले आप यहाँ रहे होते तो सुबह उठने के बाद पानी की ज़रूरत होने पर आपको नदी तक चलकर जाना पड़ता और दो बाल्टी पानी भरकर लाना पड़ता। आज के ज़्यादातर युवक एक मील तक दो बाल्टी पानी ढोने के लिए पर्याप्त फिट नहीं है। वो शारीरिक रूप से ऐसा करने में समर्थ नहीं है। तो अगर आप हज़ार साल पहले तकनीक के बिना यहाँ होते तो क्या आप बिना शिकायत किए पानी की बाल्टी लेकर आते? नहीं, आप शिकायत करते, क्योंकि आप शारीरिक रूप से सक्षम नहीं हैं। इसी तरह अगर आपने आज की तमाम वास्तविकताओं को संभालने के लिए खुद को दिमागी तौर पर सक्षम नहीं बनाया है तो आप शिकायत करते हैं। तो युवाओं को यह समझने की जरूरत है कि उनके शुरुआती जीवन में उनकी महत्वाकांक्षाएँ, आपकी इच्छाओं का पूरा होना या आपकी मनचाही लाइफस्टाइल मिलना, यह सब महत्वपूर्ण नहीं है। आपको बस एक चीज़ की परवाह करनी चाहिए कि इस जीवन को संभावना के एक उच्चतर स्तर तक कैसे ले जाएँ।
If you do invest enough time,
अगर आप पर्याप्त समय लगाते हैं खुद के आंतरिक विकास पर तो आप वर्तमान स्थितियों को आसानी से संभाल लेंगे। और सबसे बढ़कर इस पीढ़ी में आपको जो सबसे शानदार उपहार मिले हैं, आप उनकी शिकायत नहीं करेंगे। पहले कभी आप चौदह घंटे में भारत से अमेरिका उड़कर नहीं जा सकते थे। पहले कभी आप अपना फ़ोन उठाकर दुनिया के किसी भी हिस्से में मौजूद किसी व्यक्ति से बात नहीं कर सकते थे। पहले कभी आप दुनिया भर में लाखों चीज़ें होते हुए नहीं देख सकते थे। यहाँ तक कि अंतरिक्ष में क्या हो रहा है, आप वो भी देख सकते हैं। कृपया अपने पास मौजूद इन शानदार उपहारों की शिकायत न करें। आपको खुद को लैस करना है। खुद को लैस करने का मतलब है आंतरिक खुशहाली की तकनीकें मौजूद हैं। इनर इंजीनियरिंग के रूप में हम यही भेंट कर रहे हैं कि आप खुद को इस तरह से तैयार करते हैं कि आप जीवन के लिए फिट हों। खुद को जीवन के लिए फिट बनाने की बजाय आप अपने आसपास के जीवन से अपनी अक्षमता के अनुरूप बदलने की उम्मीद कर रहे हैं। कृपया ऐसा मत कीजिए। अभी दुनिया उससे ज़्यादा तेज नहीं घूम रही जितनी कुछ हज़ार साल पहले घूम रही थी। दुनिया अभी भी उसी रफ्तार से घूम रही है। बात बस इतनी है कि हम महसूस करते हैं कि दूरियाँ कम हो गई हैं। हमारे पास जो तकनीकी क्षमता है उसके कारण। मनुष्यों के साथ ये सबसे शानदार चीज़ हुई है कि हम तकनीकी रूप से इतने समर्थ हो गए हैं कि हम अपनी सामान्य नज़र से परे देख सकते हैं। आप सुनने की अपनी सामान्य क्षमता से परे सुन सकते हैं। आप अपनी सामान्य अनुभव क्षमता से परे चीज़ों का अनुभव कर सकते हैं। बस आपको खुद को अपग्रेड करना है। आपके आसपास की तकनीकें हर कुछ महीने या सालों में खुद को ज़बरदस्त रूप से अपग्रेड कर रही हैं। अब समय है कि आप खुद को अपग्रेड करें। इस तकनीक का अपग्रेडेशन, आप जो हैं उसका अपग्रेडेशन और इस जीवन के अपग्रेडेशन की ज़रूरत है। इनर इंजीनियरिंग या योग का यही अर्थ है कि आप इस जीवन को बेहतर बनाने पर ध्यान दें। इस जीवन को बेहतर बनाए बिना अगर आप अपना कामकाज बढ़ाते हैं तो निश्चित रूप से वो काम आपको दुख देगा। ये एक पुरानी खटारा कार को <laughs> फॉर्मूला वन के ट्रैक पर चलाने जैसा है। उसके टुकड़े हो जाएँगे। लोगों के साथ यही हो रहा है। समय आ गया है कि सिर्फ़ रोजी रोटी कमाने, सिर्फ़ एक नौकरी पाने, सिर्फ़ इसमें या उसमें जाने के लिए अपने बच्चों को पढ़ाने के बजाय सबसे पहले हमें अपने बच्चों को ये शिक्षा देनी चाहिए कि वो खुद को बेहतर बनाएँ।
tools for self-transformation are the most
आत्म रूपांतरण के साधन इस युग की सबसे अहम ज़रूरत है, क्योंकि बाहरी परिस्थितियाँ काफ़ी हद तक मशीनें संभाल लेंगी। ये बहुत महत्वपूर्ण है कि आप जिन मशीनों का उपयोग करते हैं, उनसे थोड़ा अधिक स्मार्ट हों।